Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. स्वागत है आप सभी का आज के क्लास में। और आज हम पढ़ेंगे क्लास इलेवेंथ का chapter number first, introduction of physics, that means physical world. देखिए, अभी NCERT सीबीएसई ने 2024, 23-24 के लिए जो सिलेबस, लेटेस्ट जो सिलेबस अभी लाया है उसमें physical world को हटा दिया है और बहुत से स्टेट बोर्ड ने भी हटा दिया है, बट बहुत से स्टेट बोर्ड में है। तो यहाँ पर मैं इस क्लास को आपको इसलिए लेकर आया हूँ क्योंकि हमको जब physics पढ़ना स्टार्ट करना है क्लास टेंथ के बाद, जब हम इलेवेंथ क्लास में जाते हैं और स्पेशली साइंस mathematics स्ट्रीम पर जाकर जब हम physics पढ़ते हैं तो एक बेसिक इंट्रोडक्शन आपका physics का होना चाहिए। ये सिलेबस में रहे या ना रहे, लेकिन एक स्टूडेंट जब बहुत आगे, बहुत आगे तक physics को पढ़ना चाहता है तो उसका एक कॉमन इंट्रोडक्शन उसके पास होना चाहिए कि भाई मैं जिस सब्जेक्ट को पढ़ रहा हूँ वो क्या है, उसमें क्या पढ़ा जाता है, physics क्या होता है। तो इस पर्पस के लिए ये क्लास मैं आपके लिए लेके आया हूँ। यदि आपके सिलेबस में यह नहीं है तो नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसको पढ़ लीजिए, और यदि आपके सिलेबस पर है तो नो डाउट फिर वो तो आपके सिलेबस पर उससे क्वेश्चन आएंगे ही। ओके, तो हम अपना क्लास स्टार्ट करें। देखिए, physical world, physical world का मतलब क्या होता है कि अपने सराउंडिंग में, अपने आसपास में आपको जो कुछ भी देख रहे हो वो physical world है। That introduction of physics. हम यहाँ पर सबसे पहले डिस्कस करें what is science. What is science, सबसे पहले तो हमको ये जानना है साइंस क्या होता है, साइंस क्या है, इसके बारे में सबसे पहले हम थोड़ी सी चर्चा कर लें। आपको मालूम है कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सब्जेक्ट होते हैं, उसमें साइंस भी एक सब्जेक्ट है। तो साइंस में हम क्या पढ़ते हैं, what is science. तो एक्चुअली साइंस का जो, साइंस के तो बहुत से डेफिनेशन है, लेकिन टू the point बहुत कम वर्ड में सबसे बेस्ट डेफिनेशन है वो मैं आपको बता रहा हूँ। The knowledge gain by man through systematic and organised observation. Systematic and organised observation. जब हम सिस्टमेटिक एंड ऑर्गेनाइज्ड ऑब्जर्वेशन करते हैं किसी भी चीज़ को तो वो साइंस का स्टडी कहलाता है। मतलब साइंस एक सिस्टमेटिक स्टडी होता है। अब आगे आपको physics पढ़ना है तो उन बातों को आप समझते जाएंगे। तो ये तो साइंस है, systematic and organised study about any events. And after that what is physics. अब हम देखें कि जब साइंस में physics पढ़ते हैं, साइंस के बहुत से ब्रांच हैं। साइंस के बहुत से ब्रांच में एक इंपॉर्टेंट ब्रांच है physics जो हम पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर हम डिस्कस करें कि what is physics, कि भाई उसमें physics क्या होता है।
जब हम ऑर्गेनाइज स्टडी करते हैं, सिस्टमेटिक स्टडी करते हैं, तो physics में उसके किस पार्ट को पढ़ते हैं। तो एक्चुअली physics के भी बहुत से साइंटिस्ट हैं, बहुत से लोगों ने बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप का डेफिनेशन दिया, बट 99% जो कॉमन कॉन्सेप्ट है जो हर कोई एक्सेप्ट करता है, that is physics is the study of nature, nature and natural phenomena और नेचुरल इवेंट्स। मतलब एक्चुअली physics का जो सबसे बड़ा पर्पस है स्टडी का, वो है अपने नेचर का स्टडी करना। नेचर मीन्स, इसीलिए मैं हमेशा क्लास में बोलता हूँ, आप भी इस बात को ध्यान में रखोगे कि कभी भी physics को जब क्लास में पढ़ा जाता है तो physics का एक्चुअल में थ्योरेटिकल पार्ट है, वो उसका कंसेप्ट है, लेकिन जब स्टूडेंट उस physics को नेचर में, नेचुरल इवेंट्स में उसके साथ को रिलेट करता है, उससे बिलोंग करता है, तो आपका physics का नॉलेज बहुत परमानेंट हो जाता है और आप भूलते नहीं। कई बार स्टूडेंट मुझसे पूछते हैं कि सर हम भूल जाते हैं, सर याद नहीं रहता। एक्चुअल में physics लर्न करने का सब्जेक्ट नहीं है, physics completely concept based subject है और लॉजिक को, उसके रीज़न को समझने का सब्जेक्ट है। इसीलिए मैंने देखा है, इतने लॉन्ग एक्सपीरियंस में मैंने देखा है कि जब हम किसी डेफिनेशन को, इवन किसी डेफिनेशन को एक्सप्लेन करते हैं तो स्टूडेंट उसको एक दिन दो दिन में उसको भूल जाता है, क्योंकि वो उसके वर्ड्स, उस डेफिनेशन के वर्ड्स को अपने ब्रेन पर स्टोर करना चाहता है। जबकि physics आपके स्टेटमेंट को ब्रेन में स्टोर करने का सब्जेक्ट नहीं है, आपको उसके कंप्लीट सेंस को समझने का सब्जेक्ट है, सेंस को समझने का सब्जेक्ट। आगे तो मेरे को कंप्लीट आपको physics पढ़ाना है तो मैं आगे बताऊंगा कि किस तरह से आप चीज़ों को समझोगे। तो यहाँ पर सीधा सीधा physics का डेफिनेशन हम क्या कर सकते हैं, the branch of science in which study about nature and natural phenomena. Nature और नेचुरल फेनोमेना मतलब नेचर का पूरा स्टडी करना। आपके पास बहुत से एग्जाम्पल हैं। न्यूटन ने एप्पल को ड्रॉप होते हुए देखा ट्री से, that is natural phenomena, natural event, और उन्होंने ग्रेविटेशन के इतने इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट तक अप्रोच किया। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने लाइटनिंग देखा, स्काई में लाइटनिंग देखा, बारिश के दिन में बिजली चमकते हुए देखा, उन्होंने इलेक्ट्रिसिटी का सिस्टमेटिक स्टडी के बारे में बताया। इस तरह से जितने भी, ठीक है, एक सिंपल ग्लास पीस में लाइट इंसिडेंट होके सेवन कलर्स में डिस्ट्रीब्यूट हुआ था, तो न्यूटन ने लाइट में सेवन कलर्स होता है बताया। That means science का कोई भी कंसेप्ट नेचुरल इवेंट से आता है। तो साइंटिस्ट सबसे पहले, ऐसा नहीं कि कॉन्सेप्ट बाद में पहले आया, इवेंट्स बाद में हुए। कई बार स्टूडेंट मुझसे डिस्कस करते हैं कि सर इवेंट्स पहले थे कि कंसेप्ट पहले थे। भाई इवेंट्स पहले थे। हमारे आसपास कोई घटना हो रही है, लाइट में सेवन कलर्स थे, न्यूटन ने ओनली बताया। तो एक्चुअल में कंप्लीट हमारा नेचर ही साइंस है। एक्चुअल में नेचर ही कंप्लीट साइंस है। नेचर में जो कुछ भी देख रहे हो, नेचर में जो भी इवेंट्स देख रहे हो, वो साइंटिफिक है। साइंटिस्ट केवल क्या करते हैं, उस इवेंट के रीजन को सर्च करते हैं कि भाई क्यों हो रहा है ये, और उससे हमको जो कॉन्सेप्ट पता है। ये बात अलग है कि नेचर के उस छोटे से इवेंट्स को लेके हम कोई इतने इंपॉर्टेंट इवेंट तक चले जाते हैं कि हम वेव्स को लेके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स बना दिए और आज हम कम्युनिकेशन कर रहे हैं। इस तरह से आप ऑनलाइन मुझसे पढ़ पा रहे हो। तो वेव्स को लेके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स तक चले गए। तो नेचर में जो इवेंट्स होते हैं, नेचर में जो छोटे छोटे इवेंट्स होते हैं, वो इवेंट्स को लेके जब हम उसको आर्टिफिशियल लैब में एक्सपेरिमेंट करके उस कॉन्सेप्ट पर अप्रोच करके उसको हम जनरेट कर लेते हैं, वो क्या होता है, नेचुरल फिनोमेना पर बेस्ड इवेंट होता है। तो ये physics है। मैं बस एक जनरल इंट्रोडक्शन इस क्लास में दे दूं। मेरा, मैं स्टार्टिंग में बोला कि मेरा पर्पस ये है कि एक स्टूडेंट जब physics पढ़ना स्टार्ट करता है तो अपने सब्जेक्ट के बारे में प्रॉपर जाने, सिलेबस में होना और नहीं होना वो डिफरेंट मैटर है। Okay, now we study about branch of physics. अब हम देखें कि physics इतना बड़ा सब्जेक्ट है, आज के डेट में physics इतना ब्रॉड सब्जेक्ट है कि physics का कितना स्कोप है, physics में क्या हो रहा है ये आप सबको पता है। तो ब्रांचेस ऑफ physics, physics के क्या क्या ब्रांच हैं? तो बेसिकली physics को टू ब्रांच में डिवाइड किया गया। आज के डेट में हम physics को टू ब्रांच में स्टडी करते हैं। तो इसके ब्रांचेस कैसे डिवाइड किए गए मैं थोड़ा सा स्टोरी आपको बताऊंगा। एक पार्ट है उसका क्लासिकल physics, ये क्लासिकल physics है। क्लासिकल physics में जो पार्ट आते हैं उसमें मैकेनिक्स, मैकेनिक्स क्लासिकल physics का जो पार्ट है उसमें मैकेनिक्स मत, मैकेनिक्स मतलब लॉज ऑफ मोशन, काइनेमेटिक्स का जितना भी पार्ट है, ग्रेविटेशन, मतलब हम क्या करते हैं मैकेनिक्स, जनरली मैकेनिक्स का सीधा मतलब है कि जिन चीज़ों को आप देख रहे हो, जो इवेंट देख रहे हो, जो मोशन देख रहे हो, जिस तरह के आप मशीनरी देख रहे हो, वो सब मैकेनिक्स में पढ़ा जाता है। तो इलेवेंथ क्लास का सिलेबस जब स्टार्ट होगा तो मैकेनिक्स से ही स्टार्ट होगा, मतलब motion in straight line, that is the part of mechanics. Motion in plane, circular motion, rotational motion, gravitation, ये सब क्या है, मैकेनिक्स के पार्ट है। मैकेनिक्स एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। और इलेवेंथ क्लास का जो मेजर सिलेबस है, इलेवेंथ क्लास का जो मेजर सिलेबस है वह मैकेनिक्स पर ही बेस्ड है। ओके, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, आगे हमको सिस्टमेटिक पढ़ना है इसको। इसके बाद देखो थर्मोडायनेमिक्स। थर्मोडायनेमिक्स मतलब हीट और टेम्परेचर के बारे में अपन पढ़ते हैं। थर्मोडायनेमिक्स में हम हीट के बारे में पढ़ते हैं, टेम्परेचर के बारे में पढ़ते हैं। थर्मोडायनेमिक्स मैं यहाँ पर आपको बताते भी जाता हूँ कि आपको इसको इलेवेंथ क्लास में पढ़ना है, इलेवेंथ में। थर्मोडायनेमिक्स को भी आपको इलेवेंथ क्लास में पढ़ना है। मैंने आपको स्टार्टिंग में इसीलिए बताया, इस चैप्टर को पढ़ाने का मेरा पर्पज़ यही है कि हम एक तरह से इस चैप्टर को पढ़ भी रहे हैं और अपनी फ्यूचर प्लानिंग कर रहे हैं कि हमको इलेवेंथ और ट्वेल्थ में क्या क्या पढ़ना है, इसका हमको इंट्रोडक्शन भी हो रहा है। इसलिए ये पार्ट एक इंट्रोडक्शन पार्ट के लिए आपके लिए बहुत ज़रूरी है। ओके, इसके बाद देखो ऑप्टिक्स। ऑप्टिक्स का जो पार्ट है, ऑप्टिक्स में हम लाइट के बारे में पढ़ते हैं। ऑप्टिक्स का एक physics का एक ब्रांच है जिसमें हम ऑप्टिक्स में लाइट के बहुत से नेचर, उसके रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स, दोनों नेचर को हम इसमें स्टडी करते हैं।
बट ऑप्टिक्स का जो सिलेबस है वो हमारे ट्वेल्थ क्लास में होता है। अभी हम टेंथ क्लास में पढ़े होते हैं, लेकिन देखो आप नाइन्थ और टेंथ क्लास में जो physics पढ़ते हो, आप नाइन्थ और टेंथ क्लास में जो physics पढ़ते हो वो, और इलेवंथ और ट्वेल्थ क्लास में जो physics पढ़ते हो, उन्हीं चीज़ों को हम अगेन पढ़ते हैं। एक्चुअल में नाइन्थ का जो physics का सिलेबस होता है इलेवंथ को कोरिलेट करता है, और टेंथ क्लास का physics का जो सिलेबस है ट्वेल्थ क्लास को कोरिलेट करता है। बट नाइन टेंथ में हम ओनली इंट्रोडक्शन पार्ट पढ़े रहते हैं, बहुत बेसिक सुपरफिशियल पढ़े रहते हैं। और जब हम हायर क्लास में जाते हैं तो ये बहुत डेप्थ में पढ़ा जाता है, उसी को बहुत डिटेल में पढ़ा जाता है। बाकी कहीं ना कहीं से बेस हमारा नाइन्थ टेंथ क्लास से होता है। ओके, तो ये हम ट्वेल्थ क्लास में पढ़ेंगे। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का जो पार्ट है ये भी हम ट्वेल्थ क्लास में पढ़ेंगे। तो ये सब क्या है, आपके क्लासिकल physics के ब्रांच है, और बहुत से ब्रांच हैं, ये मेजर ब्रांच हैं जो क्लासिकल physics में पढ़े जाते हैं। Now next branch is modern physics. Next branch is modern physics. Modern physics बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, और आपको मालूम है आज के डेट में हम मॉडर्न एज में हैं, और physics का जो भी आप अभी देख पा रहे हो, physics में जो कुछ भी डिस्कवरी इन्वेंशन आप देख पा रहे हो वो मॉडर्न physics का पार्ट है। एक्चुअल में मॉडर्न physics कैसे स्टार्ट हुआ, मॉडर्न physics कैसे स्टार्ट हुआ, ये मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी आपको बता रहा हूँ। मॉडर्न physics का जो बर्थ ईयर है वो 1905 है। After 1905 physics is called modern physics. The part of 19 physics after 1905 is 5 is modern physics. Why 1905 is birth year of modern physics? क्यों हम 1905 के बाद के physics को मॉडर्न physics कहते हैं? क्या रीजन होगा इसका? इसका रीजन ये है कि देखो 1905 में एक physics के सबसे बड़े ग्रेट साइंटिस्ट, जिसका नाम आप, जिनका नाम बहुत फेमस है, आपको पता है, अल्बर्ट आइंस्टाइन। अल्बर्ट आइंस्टाइन ने 1905 में एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट दिया। अल्बर्ट आइंस्टाइन ने 1905 में एक कॉन्सेप्ट दिया, उस कॉन्सेप्ट का नाम है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। बाद में अल्बर्ट आइंस्टाइन को इसी के लिए नोबेल प्राइज मिला। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए अल्बर्ट आइंस्टाइन को 1905 में जो कॉन्सेप्ट दिया उस पर नोबेल प्राइज भी मिला। और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट ने, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के कॉन्सेप्ट ने पूरे physics का डायरेक्शन ही चेंज कर दिया। देखो एक छोटी सी घटना है, 1905 के आसपास में जो ऑल वर्ल्ड के सबसे उस टाइम के physics के जो सबसे बड़े साइंटिस्ट थे उनका नाम था मैक्स प्लांक।
तो बहुत लंबी स्टोरी है, यहाँ पर पूरी स्टोरी आपसे शेयर नहीं कर रहा हूँ मैं, लेकिन उसके मेन थीम को आपको बता रहा हूँ कि अल्बर्ट आइंस्टाइन ने जब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का कॉन्सेप्ट दिया और यूएसए के मैगजीन फिजिका में जब वो पब्लिश हुआ, पहले तो जर्मन लैंग्वेज में हुआ लेकिन बाद में उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया उनके फ्रेंड ने। तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के कॉन्सेप्ट को जब मैगजीन में मैक्स प्लांक ने पढ़ा तो वो चौंक गए। मतलब उन्होंने सोचा था, चूंकि वो खुद चूंकि खुद इससे रिलेटेड चीज़ों पर स्टडी कर रहे थे, इस पर रिसर्च कर रहे थे, तो बहुत जल्दी समझ गए। उन्हों, उन्होंने समझ लिया कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या है और उन्होंने उस पर कमेंट्स किया कि अभी तक मैं समझता था कि physics में सब कुछ हो चुका है, physics में अब कुछ नया करने को बचा नहीं है, physics सेचुरेशन पर है, मतलब physics में अब नया किया क्या जाए। एक्चुअल में होता है कि हम जिस टाइम पीरियड को मैच करते हैं, जिस टाइम पीरियड पर होते हैं, आज से थर्टी फोर्टी फिफ्टी ईयर पहले जो भी हमारे सोसाइटी में जो लोग थे, हमारे बुजुर्ग थे, वो जब लैंडलाइन टेलीफोन से बात करते थे तो उनको लगता था इसके आगे क्या हो सकता है, दैट इज सफिशियंट, इसके आगे क्या हो सकता है, इसके आगे कुछ नहीं हो सकता। लेकिन उन्हीं के टाइम में मोबाइल आ गया, जबकि उस समय एक सामान्य आदमी सोचा भी नहीं रही हो, नहीं, नहीं रहा होगा कि विदाउट केबल कि हम मोबाइल से बात कर पाएंगे। वो हुआ। फिर जिस तरह से अभी आप हमारे क्लास को पढ़ रहे हो, हम आपको पढ़ा रहे हैं, ये कभी ट्वेंटी, अब बिफोर ट्वेंटी ईयर ये किसी ने इमेजिन नहीं किया। तो एग्जैक्टली हम जिस टाइम पर होते हैं उस टाइम पर ऐसा लगता है कि physics में या किसी भी सब्जेक्ट में सब कुछ हो गया, अब क्या होगा भाई। ऐसा उस टाइम मैक्स प्लांक ने सोच लिया था कि physics सेचुरेशन पर है। बट 1905 में जब उन्होंने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को पढ़ा तो शॉक्ड हो गए, बोले बाप रे, physics में तो अभी कुछ हुआ ही नहीं है। उन्होंने बोला कि physics में तो कुछ हुआ ही नहीं, physics जस्ट पैदा हो रहा है, तो बाहर उसका टाइम है, उसके बर्थ होने का टाइम है ये। और इसीलिए उन्होंने बोल दिया कि अल्बर्ट आइंस्टाइन का 1905 में दिया हुआ जो वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है वो एक physics के नए युग का शुरुआत हो रहा है, एक न्यू टाइम स्टार्ट हो रहा है, और इसीलिए उन्होंने कहा मॉडर्न physics. तो अल्बर्ट आइंस्टाइन के इस एक्सपेरिमेंट को, इस कॉन्सेप्ट को मैक्स प्लांक ने ही मॉडर्न physics का नाम दिया। इसीलिए इस ईयर को 1905 को birth year of the modern physics कहा जाता है। कभी भी आपको कहीं जीके जीएस में भी क्वेश्चन पूछ दे तो ये ईयर याद रखना, ये physics का बहुत इंपॉर्टेंट ईयर है, क्योंकि 1905 के बाद physics का डायरेक्शन ही चेंज हो गया, उसका डायरेक्शन ही चेंज हो गया, सब कुछ बदल गया। और आज जो हम मोबाइल, ये ऑडियो वीडियो सिस्टम से सीधा सा एग्जांपल है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ोगे, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का जो सिलेबस है आपके ट्वेल्थ क्लास में बहुत डिटेल में है।
ट्वेल्थ क्लास में बहुत डिटेल में है। मॉडर्न physics का एक पार्ट ही है ट्वेल्थ क्लास में। आपको यहीं पर मैं बता दूं कि मॉडर्न physics एक्चुअल में ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा जाता है। इलेवंथ क्लास में मॉडर्न मॉडर्न physics का कोई भी पार्ट नहीं है, ठीक है। इलेवंथ का पूरा सिलेबस हमारा क्लासिकल physics है। सिलेबस को बनाया भी वैसी सिस्टमेटिक है, बहुत अच्छा। इलेवंथ में क्लासिकल physics, ट्वेल्थ में major part modern physics, okay. तो यहाँ पर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट आप ट्वेल्थ में पढ़ोगे। इस इवेंट के बाद आज एक छोटा सा एग्जाम्पल है कि हम लोग इस तरह से जो पढ़ पा रहे हैं अभी, आप अपने सिस्टम पर मेरे लेक्चर को सुन रहे हैं, मेरे वॉइस को सुन रहे हैं, मेरा वीडियो देख रहे हैं, that is also completely depend upon the concept of photo electric effect. क्योंकि फोटो इलेक्ट्रिक में फोटो इलेक्ट्रिक का सीधा मतलब होता है कि जो पिक्चर हम देखते हैं इलेक्ट्रिसिटी के बेस पर, वही फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है। बाकी तो आप ट्वेल्थ क्लास में डिटेल में पढ़ोगे ही, ट्वेल्थ के सिलेबस में हम इसको पढ़ाते हैं। तो इस तरह से ये क्या कहलाता है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, ठीक है। तो ये मॉडर्न physics. अब मॉडर्न physics में क्या क्या पढ़ते हैं, देखो मॉडर्न physics में हम पढ़ते हैं क्या, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, इसके कुछ नाम जान लो। इसको भी अल्बर्ट आइंस्टाइन ने दिया, प्रिंसिपल ऑफ रिलेटिविटी या theory of relativity. Quantum mechanics हम इसमें पढ़ते हैं, मैकेनिक्स का बहुत एडवांस पार्ट। एटॉमिक physics पढ़ा जाता है, न्यूक्लियर physics पढ़ा जाता है, सॉलिड स्टेट physics पढ़ा जाता है। यही सॉलिड स्टेट physics जो है वो क्या है, सेमीकंडक्टर। सॉलिड स्टेट physics मतलब सेमीकंडक्टर्स। और आपको मालूम है कि आज का पूरा युग सेमीकंडक्टर पर बेस्ड है। आपको जो भी डिवाइस मिल रहा है सब सेमीकंडक्टर पर बेस्ड है। तो सॉलिड स्टेट physics में हम सेमीकंडक्टर्स वगैरह पढ़ते हैं। ये मॉडर्न, यदि आप physics में हायर स्टडी करते हैं आफ्टर ट्वेल्थ क्लास, या तो इंजीनियरिंग में या अप्लाइड साइंस में, या तो आप आईआईटी के फील्ड में चले जाते हैं, टेक टेक्नोलॉजी के फील्ड में चले जाते हैं, या आप साइंस स्ट्रीम में चले जाते हैं बीएससी एमएससी करने के लिए, तो किसी भी डिग्री पर आप जाएंगे तो मॉडर्न physics का ये पार्ट आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। हम लोगों ने ये पूरे टॉपिक कॉलेज में पढ़ा है। अभी ट्वेल्थ क्लास में सॉलिड स्टेट physics आपको और थोड़ा न्यूक्लियर physics, ये थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पार्ट में ये भी आपको ट्वेल्थ क्लास में मिलेगा। एटॉमिक physics और न्यूक्लियर physics भी थोड़ा सा आपको ट्वेल्थ क्लास में पढ़ने को मिलेगा, और सॉलिड स्टेट भी क्या होगा ये ट्वेल्थ क्लास में पढ़ने को मिलेगा। तो ये सब इंट्रोडक्शन पार्ट में। एक्चुअल में इलेवेंथ और ट्वेल्थ का physics का जो सिलेबस है इतना सिस्टमेटिक है कि एक स्टूडेंट जब इलेवेंथ ट्वेल्थ के physics को प्रॉपर पढ़ लेता है तो physics का जो फील्ड है, physics से रिलेवेंट फील्ड का उसका पूरा बेस क्लियर हो जाता है। इसीलिए इलेवन ट्वेल्थ सिलेबस के बाद हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम निकाल के या नीट में जाते हैं, आईआईटी के लिए हम सेलेक्ट होते हैं। That means हमारा लगभग कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका रहता है। बाद में हम हायर एजुकेशन पर जाते हैं तो उन्हीं चीज़ों को बहुत डेप्थ में हम स्टडी करते हैं। जो हम इलेवन ट्वेल्थ में पढ़े रहते हैं वो डेप्थ में स्टडी करते हैं, फिर बिल्कुल रिसर्च लेवल पर जाके हम उसको स्टडी करते हैं। तो इलेवन ट्वेल्थ क्लास का जो फाउंडेशन है वो बहुत स्ट्रांग है।
इस क्लास को मैं इसीलिए बताया कि मैं अपने स्टूडेंट्स को कम से कम physics का स्कोप और physics में क्या क्या आपको पढ़ना होता है इसके बारे में बता सकूँ। ये चैप्टर आप ना पढ़ो तो बिल्कुल वैसी बात है कि आप विदाउट एनी प्लानिंग आपने वर्क स्टार्ट कर दिया। आपको कोई बड़ा वर्क करना है, सपोज एक आदमी को एक घर के फैमिली के हेड को यदि एक मैरिज ऑर्गेनाइज करना है, सपोज एक शादी की व्यवस्था करना है, तो पहले बैठ के पूरी प्लानिंग करता है वो। उसी तरह से जब हमको पूरा पूरा सेशन जब physics पढ़ना है तो हमारी एक प्रॉपर प्लानिंग होनी चाहिए कि हमको कैसे पढ़ना है। That is introduction of physics, इसीलिए मैंने इसको पढ़ाया। उसके बाद सिस्टमेटिक हम वन बाई वन पूरे चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। अब देखो ये क्या है, यहाँ पर मैं आप इलेक्ट्रॉनिक्स भी इसका पार्ट है, एक पार्ट मैंने यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स तो मेजर पार्ट है, इलेक्ट्रॉनिक्स का भी कुछ पार्ट आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ोगे। मतलब एक्चुअल में ट्वेल्थ क्लास पूरा मॉडर्न physics से भरा हुआ है। मज़ा आता है पढ़ने में, खूब मज़ा आता है ट्वेल्थ क्लास के physics, वैसे तो पूरे physics को ही पढ़ने में मज़ा आता है भाई, मुझे तो बहुत मज़ा आता है। और मैं समझता हूँ कि आपको इंटरेस्ट और चीज़ें समझ में आए तो मज़ा तो ऑटोमेटिक आने लगता है। हम पूरी कोशिश करेंगे कि पूरा आपको सिलेबस इलेवेंथ क्लास का पूरा सिलेबस आपको बहुत इंटरेस्ट के साथ, बहुत इंजॉयमेंट के साथ हम उसको आपको कंप्लीट करें। ओके, चलिए अब हम यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ पर डिस्कस कर लें, physics in relation to maths. Physics का maths के साथ में क्या रिलेशन है, ये मैं कुछ रिलेशन आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। Relation of the physics with maths, maths के साथ में क्या रिलेशन है। तो अब इसका रिलेशन को मैं क्या एक्सप्लेन करूं, इस पर तो कई घंटे मैं आपको लेक्चर दे सकता हूं इसके रिलेशन पर। मैं सिंगल वर्ड में आपको बोलूं कि mathematics is the heart of physics, उसका उसका हार्ट है वो। आप सोचो, आप अपने बॉडी से यदि हार्ट को निकाल दो तो आपका बॉडी कोई काम का नहीं है। एग्जैक्टली उसी तरह से यदि physics से mathematics को हम निकाल दें तो कुछ भी काम का नहीं है physics, क्योंकि physics के पूरे कैलकुलेशन, पूरे डेरिवेशन mathematics पर बेस्ड हैं। आज हम मून में भी जा रहे हैं, मून में हमने भेजा है, ठीक है, तो कैलकुलेशन पर बेस्ड है, ठीक है। डेटा एनालिसिस आपको मालूम होगा, तो इंजीनियरिंग का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एआई, इसका जो कैलकुलेशन है कंप्लीटली mathematics पर बेस्ड है। पूरे साइंटिस्ट, आपने इसरो के साइंटिस्ट को सबको देखा होगा कि टोटल कैलकुलेशन पर वो कितना दिन पहले बता दिए कि विक्रम लैंडर कितने टाइम वहाँ पर लैंड करेगा, वहाँ पर मून पर कितना टाइम रहेगा, उस टाइम मॉर्निंग होता रहेगा, ये सब कैलकुलेशन पर बेस्ड है। तो physics और mathematics का जो रिलेशन है वो एक ही कॉइन के दो साइड हैं, समझ लो, एक के बिना दूसरा पूरा कंप्लीट अधूरा है। मैं हमेशा के एग्जांपल देता हूँ कि सपोज आपके पास कोई बहुत महंगी लग्जरी कार है आपने करोड़ रुपए का एक महंगा लग्जरी कार परचेस कर लिया, लेकिन इमेजिन करो कि उस कार को चलाने के लिए फ्यूल्स नहीं है या जो भी उसके लिए एनर्जी चाहिए। अब इलेक्ट्रॉनिक टाइम है तो इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी भी हम यूज़ कर रहे हैं, तो सपोज पेट्रोल, डीजल या बैटरी जो भी है वो नहीं है तो वो कार का प्राइस ज़ीरो हो गया। एक करोड़ का कार ज़ीरो हो गया सिर्फ कुछ रुपए के पेट्रोल नहीं होने के कारण। आप इमेजिन करो कि एक फुल टैंक कराएंगे कितने का पेट्रोल आएगा, दो चार पाँच हजार का पेट्रोल आएगा और उसी के दम पर वो एक करोड़ के कार का वैल्यू है। एग्जैक्टली उसी तरह से mathematics is the fuels of physics. यदि physics एक व्हीकल है, यदि physics एक व्हीकल है तो mathematics उसका फ्यूल है, उसका ईंधन है। हिंदी में बोले तो ईंधन है, उसका फ्यूल है। ओके, तो अब यहां पर बात यह है, ध्यान रखना कि हम आपको मैथमेटिकल टूल्स के, यहीं पर मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, खासकर जो स्टूडेंट्स आगे नीट, आईआईटी, जेई का प्रिपरेशन करने के लिए सिंसियर हैं, वो बहुत ध्यान से इस बात को समझना कि आपको physics स्टार्ट करने से पहले जो हमने आपको mathematical tools, mathematical tools for physics, इसका हम जो आपको वीडियो प्रोवाइड कराए हैं, मैथमेटिकल टूल्स फॉर physics, देखो हमारे चैनल में आपको कंप्लीट हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों के कंप्लीट लेक्चर मिलेंगे। हिंदी मीडियम वालों के लिए सेपरेट, इंग्लिश मीडियम वालों के लिए सेपरेट। यदि इस क्लास को कोई हिंदी मीडियम स्टूडेंट देख रहा होगा तो परेशान मत होना कि सर तो इंग्लिश में पढ़ा रहे हैं। हिंदी मीडियम स्टूडेंट के लिए कंप्लीट लेक्चर अवेलेबल है और इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट के लिए भी कंप्लीट लेक्चर अवेलेबल है। तो आप लोग अपने अपने मीडियम के अकॉर्डिंग क्लास सेलेक्ट करके पढ़ाई कर सकते हैं। ओके, ये बात आप ध्यान रखना। तो यहाँ पर देखो मैथमेटिकल टूल्स फॉर physics को सबसे पहले आप स्ट्रांग करो, इस पर आप 100% कमांड करो। 100% कमांड जब आप इस पर कर लोगे उसके बाद physics आपकी मुट्ठी में है, physics आपके लिए इजी हो गया। यदि किसी भी स्टूडेंट को physics डिफिकल्ट लग रहा है, इसका सीधा मतलब है कि उसका मैथमेटिकल टूल पर कमांड नहीं है, मतलब उसका मैथमेटिकल टूल्स नहीं आता। तो आपको बिल्कुल चिंता करने का जरूरत नहीं है, हमने आपको वो कंटेंट्स प्रोवाइड कराया है ऑलरेडी। हमारे चैनल पर मैथमेटिकल टूल्स अवेलेबल है, पूरा फाइव mathematics का टूल अवेलेबल है, आप देख लेना और वो आप बहुत अच्छे से कर लो, फिर आप physics को ढंग से पढ़ना स्टार्ट करो। ओके, और ये हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम के लिए सेपरेट सेपरेट वीडियो अवेलेबल है, हिंदी वालों के लिए अलग, इंग्लिश वालों के लिए अलग। तो उससे आप पहले सबसे पहले इसको स्ट्रांग करो। यही रिलेशन है, ये मैं आपको बता दूं कि physics का mathematics के साथ में क्या रिलेशन है। Okay, now relation of physics, physics in relation to technology.
physics और टेक्नोलॉजी में क्या रिलेशन है? साइंस और टेक्नोलॉजी जिसको हम बोले physics that mean science, what is the relation between science and technology? Science और टेक्नोलॉजी में उस तरह का रिलेशन है कि सपोज न्यूटन ने एप्पल को ड्रॉप होते देख के बताया कि अर्थ में ग्रेविटेशन फोर्स होता है और उन्होंने ग्रेविटेशनल फील्ड और ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में बताया, लेकिन उस कॉन्सेप्ट को लेके हमने रॉकेट लॉन्च किया, उस कॉन्सेप्ट को लेके आज हम मून में जा रहे हैं, उस कॉन्सेप्ट को लेके आज हम अर्थ के ऑर्बिटल में सैटेलाइट लॉन्च कर रहे हैं। That is the part of technology, that is the part of technology. Gravitation is the part of science and satellite is the part of technology. Okay, Faraday law is part of science and power plant is the part of technology. अब आप समझ गए होंगे कि साइंस क्या होता है, वो कॉन्सेप्ट होता है। साइंस बताता है, अल्बर्ट आइंस्टाइन ने बोला कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट ऐसे होगा, that is science. But हम फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को लेके आज इतने सेंसर और इस तरह के जो हम वर्क कर पा रहे हैं, लाइव क्लास ऑनलाइन पढ़ा पा रहे हैं, that is the part of technology. तो साइंस और टेक्नोलॉजी का सीधा मतलब होता है, सीधा हम एक शब्द में कह सकते हैं, science is the mother of technology. Science technology की माँ है। एक माँ ना हो तो आप बच्चा इमेजिन नहीं कर सकते, बच्चे की कल्पना आप नहीं कर सकते, ठीक है। Without mother we can't imagine child, exactly without science we can't imagine technology. बिना साइंस के हम टेक्नोलॉजी की कल्पना नहीं कर सकते। तो जो कुछ भी हम टेक्नोलॉजी पर करते हैं वो साइंस पर बेस्ड होता है। जेम्स वाट ने स्टीम का ओनली पावर बताया, ठीक है। उन्होंने उबलते हुए चीज को देखकर, कोई बोलता है कि चाय बना रहे थे, कोई दूध उबाल रहे, जो भी हो, एंड सो ऑन, जो भी हो, इवेंट जो भी हो, बट वेपर का उन्होंने प्रेशर को देखा और उस वेपर के प्रेशर से फिर सबसे पहले स्टीम इंजन बना। Steam engine is part of technology and the principle of James Watt is concept, science. तो साइंस से ही क्या होता है, टेक्नोलॉजी पैदा होता है, ठीक है। तो ये कितना रिलेशन है आप समझ सकते हैं। अब एक छोटा सा रिलेशन हम और समझ लें, physics का सोसाइटी से क्या रिलेशन, इसको मुझसे भी ज़्यादा बेहतर आप लोग <laughs> समझ सकते हो। दैट मीन्स मैं जितना समझता हूँ आप समझ सकते हो सोसाइटी के लिए physics का क्या रोल है। आज 24 आवर में जब हम नींद में भी रहते हैं, जागना तो दूर की बात है, जब हम स्लीपिंग कंडीशन में रहते हैं तब भी हम physics के किसी न किसी कॉन्सेप्ट को यूज़ कर रहे होते हैं। रूम में एसी चल रहा होता है या फैन चल रहा होता है, वो साइंस के कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। तो आप समझ सकते हैं कि हमारी लाइफ 24 आवर 24 इंटू सेवन हम physics के ही हेल्प से अपने लाइफ को इजी बना पाए। physics ने सोसाइटी में हमारे लाइफ को इजी कर दिया, जो बहुत डिफिकल्ट वर्क था वो इजी हो गया। तो इस पर कितनी बात करें आप सीधा समझ सकते हो कि बिना physics के तो हमारा लाइफ ही नहीं चलना है। इलेक्ट्रिसिटी है, साउंड है, टेम्परेचर है, जो भी है, मैं शुरू में बोल दिया physics is the study of nature and we are the part of nature. Physics study का नेचर, नेचर का स्टडी है और हम नेचर के पार्ट हैं, हम नेचर के पार्ट हैं। इंसान क्या है? पार्ट ऑफ नेचर है, वो नेचर का एक छोटा सा पार्ट है। तो physics तो कंप्लीट नेचर का स्टडी करता है, तो हम तो उसमें पूरे डूब गए समझ लो, है ना। तो physics क्या है, सोसाइटी के लिए बहुत हेल्पफुल है, यूजफुल है। बिना physics के आज हमारा लाइफ बहुत कॉम्प्लिकेट। यदि आप एक सेकंड के लिए इलेक्ट्रिसिटी को ही यदि आप अपने लाइफ से हटा दो तो हम कई हजार साल पीछे के लाइफ में चले जाएंगे। दस मिनट का इलेक्ट्रिसिटी नहीं होना, मोबाइल पर इंटरनेट का नहीं होना, दस मिनट में आपको किस पोजीशन पर पहुंचा देता है। तो सोसाइटी पूरे आज physics के कॉन्सेप्ट से आगे बढ़ रहा है। ओके, अब मैं आपको बता दूं कुछ साइंटिस्ट के कंट्रीब्यूशन, कुछ इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट के कॉन्सेप्ट जिन्होंने सोसाइटी के लिए क्या-क्या किया, ये हमारे जनरल नॉलेज के लिए और वो साइंटिस्ट के रेस्पेक्ट के लिए इस पर डिस्कस करना एक बार ज़रूरी है। इसको बताने के बाद ये हमारा लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा। और इस लेक्चर का टोटल पर्पस रहा कि मैं अपने स्टूडेंट को पढ़ाने से पहले physics के बारे में बता दूं। ओके, तो देखो यहाँ पर मैंने एक चार्ट कुछ प्रिपेयर किया है जहाँ पर टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन और उसके प्रिंसिपल, मतलब एक तरह से इधर आपको टेक्नोलॉजी है, ये टेक्नोलॉजी है, इधर उसके प्रिंसिपल है, मतलब साइंस है। जो साइंस और टेक्नोलॉजी पर मैं आपको अभी बताया उसी का एग्जाम्पल आपके सामने है। देखो तो इस एग्जाम्पल में आप देखो सबसे पहले इलेक्ट्रिक जनरेटर, मतलब हमारे पास जो इलेक्ट्रिक जनरेटर है जो आगे चल के पावर प्लांट बन गया। Power plant is also a type of generator. बस जनरेटर हम छोटे से घर में रखे रहते हैं स्मॉल पर पर्पस के लिए, और पावर प्लांट बहुत बड़ा प्रोजेक्ट होता है। तो पावर प्लांट भी हमारा जनरेटर ही है, वहां से हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, that means dynamo. Generator that means dynamo, that is depends upon Faraday's law of electromagnetic induction. That means electric generator completely work on the base, base of Faraday law of electromagnetic induction. ये सब ट्वेल्थ क्लास में आप पढ़ोगे। देखो इस इंट्रोडक्शन वाले पार्ट का एक मजेदार बात यह है कि जब इन चीज़ों को सुनते हो तो आपको लगता है ये क्या है वो क्या है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात है इन्हीं को हमको दो साल पढ़ना है।
इन्हीं चीज़ों को हमको इलेवेंथ क्लास में और ट्वेल्थ क्लास में पढ़ना है। तो अभी से हम नाम जान लें तो हमको ध्यान में रहेगा, हाँ भाई कि हमने एक बार हमारे टीचर ने हमको बताया कि जब इंट्रोडक्शन physics बताया था, बताया इंट्रो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन जैसा कोई चीज़ होता है जिससे जनरेटर बनता है। ओके, इसके बाद देखो कंप्यूटर, कंप्यूटर को दिया digital logic and electronic circuits. ये जो डिजिटल लॉजिक, जो बुलियन एल्जेब्रा होता है, लॉजिक गेट्स होते हैं, उसी के बेस पर कंप्यूटर डिजाइन किया गया, ठीक है। फिर देखो जेनेटिक इंजीनियरिंग को दिया role of DNA in genetics, DNA का है ना, बायोलॉजिकल, बायोलॉजी का है ये। एरोप्लेन दिया तो एरोप्लेन का कॉन्सेप्ट क्या था, बर्नौलीज थ्योरम इन हाइड्रोडायनेमिक्स। ये एरोप्लेन का जो एरोडायनेमिक डिजाइन जो बनाया गया वो बर्नौली प्रिंसिपल पर बेस्ड था, ठीक है। पार्टिकल एक्सेलरेशन ये किस पर बेस्ड था, देखो मोशन ऑफ चार्ज इस पर था। Radio, television and telecommunication is completely based transmission of electromagnetic waves. अभी आपको मैंने बताया लेक्चर के दौरान मैं आपको बताया ईएमडब्ल्यू, आप मेरी बात इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के कारण सुन पा रहे हैं। यह हमारा जो ऑडियो वीडियो ट्रांसमिट हो रहा है वह इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के कारण हो पा रहा है, ठीक है। ये है न्यूक्लियर रिएक्टर। न्यूक्लियर रिएक्टर में देखो fission of uranium atom by slow moving neutrons. तो ये यहाँ पर देखो आपको मैंने पूरा एक चार्ट दिया है, ये तो लिमिटेड है, physics को इतने छोटे लेक्चर में समेटा नहीं जा सकता। ये तो इंट्रोडक्शन है, इसीलिए मैं बोला इंट्रोडक्शन पार्ट है। तो physics को इतने छोटे लेक्चर में हम कंप्लीट एक्सप्लेन नहीं कर सकते। अब इसी को एक्सपांड करना है अपने को इलेवेंथ के सिलेबस और ट्वेल्थ के सिलेबस में, ठीक है। तो ये हमारा इंट्रोडक्शन पार्ट रहा physics का। इस लेक्चर में मैंने कोशिश किया कि मैं अपने स्टूडेंट्स को physics के बारे में थोड़ा बता दूं। बाकी यह एक शुरुआत हुआ और अब हम कंटिन्यूअस वन बाय वन एक एक चैप्टर को कंप्लीट करते जाएंगे। और आप लोग को मेरा सजेशन है, फिर लास्ट में मैं आपको एक सजेशन दे दूं कि आपको क्या करना है, बेसिक मैथमेटिकल टूल्स को, बेसिक मैथमेटिकल टूल्स को बहुत अच्छे से करना है, ओके। इसके बिना आपको physics में बहुत प्रॉब्लम होने वाला है। तो बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का वीडियो अवेलेबल है, इंग्लिश मीडियम पर भी अवेलेबल है, हिंदी मीडियम पर भी अवेलेबल है। आप लोग अपने मीडियम के अकॉर्डिंग उसको स्टडी कर लीजिए तो आपको physics आसान हो जाएगा। Okay, thank you, thank you so much.